हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं Corporate Accounting. इसके अंदर अभी हमारा चैप्टर चल रहा है liquidation of a companies. Liquidation of companies का आज का लास्ट लेक्चर है। चार लेक्चर मैं पहले अपलोड कर चुका हूं, जिनके अंदर मैंने basic statement of affairs and liquidator, जो फाइनल अकाउंट होता है लिक्विडेटर का, वो बनाना सिखाया और उसका Numerical Question भी मैंने आपको करने सिखाए। आज के इस लेक्चर के अंदर लास्ट टॉपिक जो हमारा है, लेक्चर नंबर फिफ्थ है ये इस चैप्टर का, liquidation of companies. ठीक है, और आज के टॉपिक के अंदर एक Numerical Question भी कराऊंगा और कॉन्सेप्ट बताऊंगा मैं आपको contributory का। ये कौन होते हैं जो कंट्रीब्यूशन करते हैं, किस चीज का कंट्रीब्यूशन करते हैं। तो देखो भाई, कोई भी कंपनी जो होती है ना, हाँ, उसके शेयर होल्डर्स होते हैं, चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो चाहे वो पब्लिक कंपनी हो। अगर पब्लिक कंपनी का माने तो वो पब्लिक में शेयर इशू करती है और फंड रेज करती है, और जो लोग भी कंपनी के शेयर बाय करते हैं उनको हम शेयर होल्डर्स बोलते हैं। ठीक है, ओके। अब यहाँ पर मामला ये आता है कि जो शेयर होल्डर्स होते हैं उन्होंने उस कंपनी में पैसा लगाया है ना। जैसे मैंने किसी अगर कंपनी के शेयर बाय किए हैं, चाहे आईपीओ के थ्रू किए हैं यानी कि प्राइमरी मार्केट में किए, या सेकेंडरी मार्केट यानी कि शेयर मार्केट से किए हैं, तो मैंने किसी भी कंपनी के अगर शेयर बाय किए हैं तो मैं उस कंपनी का शेयर होल्डर बन गया, यानी कि उस कंपनी में मैंने इन्वेस्ट किया है। अब अगर वो कंपनी डूबती है, अगर उस कंपनी को बंद कर देते हैं, उसका liquidation कर देते हैं, तो मैं शेयर होल्डर या मेरे जैसे जो शेयर होल्डर्स हैं, जो उस कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं, हमारी लायबिलिटी क्या है? तो पार्टनरशिप फर्म वगैरह हम समझते थे, सोल प्रोप्राइटरशिप समझते थे, तो वहां पर जो, आ, जो ऑनर होता था उसकी जो लायबिलिटी होती थी वो अनलिमिटेड होती थी। बट कंपनी के अंदर जो ऑनर हैं, जो शेयर होल्डर्स होते हैं, उनकी लायबिलिटी लिमिटेड होती है, अनलिमिटेड नहीं होती है। लिमिटेड अप टू इन्वेस्टमेंट, या जितना उन्होंने शेयर खरीदा है उसकी जो फेस वैल्यू है उतने तक ही लिमिटेड होती है। तो इसका मतलब अगर मैंने किसी कंपनी का हंड्रेड रुपीज़ का शेयर है, उसकी फेस वैल्यू हंड्रेड रुपी है और मैंने हंड्रेड रुपी में एक शेयर परचेज कर लिया, तो मेरे ज़्यादा से ज़्यादा liquidation के केस में कितने रुपए डूब सकते हैं? एक शेयर के सौ रुपए, और अगर कुछ बच गया तो मुझे मिल भी सकता है। यानी कि ये फुली पेड शेयर थी, यानी कि ऐसा कुछ भी नहीं है, वो फेस वैल्यू उसकी सौ रुपये थी और सौ के सौ रुपये मैंने कंपनी को पे कर दिए, तो contributory वाला मामला आता ही नहीं है। Contributory का मामला तब आता है जब कंपनी ने partly paid up share issue कर रखे हैं। पार्टली पेड अप का मतलब ये हो गया, जैसे हंड्रेड रुपीज का एक शेयर है, कंपनी ने अभी तक एट्टी रुपीज मंगा लिए हैं, ट्वेंटी रुपीज अभी मंगाने बाकी हैं।
और कंपनी का हो रहा है liquidation. अब कंपनी को पैसों की जरूरत है, तो कंपनी क्या करेगी, जो ट्वेंटी रुपीज अभी तक मांगे नहीं हैं उनको कॉल्ड अप कर देगी, उनको मंगा लेगी। अब वो ट्वेंटी रुपीज किन से मंगा सकती है? शेयर होल्डर से, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर से, उन्हीं को बोला जाता है contributory. अब ये contributory जो होते हैं ये दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं list A और एक होते हैं list B. अब इनको समझना, कई बार थ्योरेटिकल क्वेश्चन या एम, एमसीक्यू टाइप या शॉर्ट क्वेश्चन भी आ जाता है कि ए लिस्ट contributory कौन से होते हैं और बी लिस्ट contributory कौन से होते हैं। अब आपको पता है अगर पब्लिक कंपनी है और वो लिस्टेड है स्टॉक एक्सचेंज मार्केट के अंदर, तो वहां पर तो शेयर होल्डर्स आपस में शेयर खरीदते और बेचते हैं। हाँ, तो list A के अंदर contributory वो आते हैं जो कंपनी के वाइंडिंग अप या कंपनी का जिस दिन liquidation हो रहा है, कंपनी के liquidation की डेट से वन ईयर, liquidation की जो डेट है उससे with in one year, liquidation की डेट से पीछे एक साल तक जाना है। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर liquidation हो रहा है आज, और आज की डेट जो है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन है ना, हाँ ट्वेंटी वन है या ट्वेंटी टू जो भी है, ट्वेंटी वन फॉर एग्जाम्पल के लिए मार्च 2023, अगर आज ये डेट है तो जस्ट इससे पीछे एक साल तक, यानी कि हो गया आपका 21 मार्च 2022। तो इस पीरियड में अगर कोई कंपनी का शेयर होल्डर था और कंपनी के अभी फुली पेड शेयर नहीं है, पार्टली पेड शेयर है, पार्टली पेड शेयर इशू कर रखे हैं कंपनी ने, कुछ पैसा मंगाना बाकी है, फाइनल कॉल मंगानी बाकी है, तो कंपनी इनसे वो पैसा मंगाएगी। हाँ, अगर किसी वजह से list A के जो contributory है वो मना कर देते हैं, किसी भी रीजन की वजह से, इंसॉल्वेंट हो गए क्या और कोई रीजन है कि हम नहीं पे कर पाते हैं जो इस डेट के बीच में आते हैं, तो फिर कंपनी इस डेट से भी पीछे जाती है, फिर कंपनी इस डेट से भी पीछे चली जाती है। और इस डेट से पीछे जो भी कंपनी के शेयर होल्डर थे उनको list B contributory बोला जाता है, और list B के जो contributory होते हैं फिर वो लाइबल हो जाते हैं। लेकिन पहले इनसे एक साल के अंदर जो वाइंडिंग अप की डेट है उससे जस्ट पीछे एक साल में जो भी शेयर होल्डर थे कंपनी के, उनसे कंपनी फाइनल कॉल मांगेगी। अगर वो पे कर देते हैं तो ओके, अगर वो पे नहीं करते हैं तो एक साल की डेट यहां खत्म होगी, उससे भी पीछे चले जाएंगे और वहां पर शेयर होल्डर्स कौन थे उन, उनको list B contributory बोला जाता है, फिर उनसे वो फाइनल कॉल वसूल की जाएगी, भले ही वो शेयर बेच के निकल गए फिर भी। ओके, तो बड़ा सिंपल है, कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, ईजी है। ओके ठीक, अब मैं इसका एक Numerical Question आपको करके बताता हूँ यहाँ पर। ये देखिए, ये किसी बुक का क्वेश्चन मैंने आपको लिया है यहाँ पर, ठीक है।
अब इसके अंदर देखिए क्या लिखा हुआ है, in the winding up of a company certain creditor remain unpaid. Company का वाइंडिंग अप हो गया लेकिन कुछ क्रेडिटर जो है वो अभी भी रिमेन अनपेड है। अनपेड का मतलब हो गया उनको अभी पैसा देना बाकी है और कंपनी के पास पैसा खत्म हो गया है, तो कंपनी अब अपनी list A जो contributory है उनसे पैसा मंगा सकती है अगर कंपनी ने फाइनल कॉल मंगानी बाकी हो तो। ओके, और list A नहीं पे करेंगे तो फिर list B. Okay, the following person had transfer their holding of share some time before winding up. ये पर्सन जो है इन्होंने वाइंडिंग अप से कुछ टाइम पहले अपनी होल्डिंग को ट्रांसफर कर दिया, लेकिन list A के अंदर तो एक साल के अंदर जिन्होंने भी ट्रांसफर किया है, लेकिन एक साल के अंदर अंदर अगर उनके पास थे, उन्होंने ट्रांसफर किए हैं, तो वो list A के अंदर contributory आ जाएंगे। तो अब देखो नेम ऑफ जो इन्वेस्टर है, शेयर होल्डर है, A B C D E नाम दिया है। डेट ऑफ ट्रांसफर कब किया है, 1 जनवरी 2015 को किया है, 15 फरवरी, 15 मार्च, 31 मार्च और 5 अप्रैल 2015 को किया है। कितने कितने नंबर ऑफ शेयर ट्रांसफर किए, उस दिन क्रेडिटर कितने थे, 7,500, 12,500, 18,000, 21,000, 30,000। जिस दिन इन्होंने ट्रांसफर किए अपने शेयर्स उस दिन के क्रेडिटर्स इतने हैं जिन अनपेड थे। Okay, the share were of rupees 100 each, 80 being called up and paid up on the date of transfer. जिस दिन ट्रांसफर किए वहां उस डेट तक एक शेयर की प्राइस 100 रुपीज है, उसमें से 80 रुपए हमने मंगा लिए, तो इसका मतलब 20 रुपीज अभी भी अनपेड है। तो अभी कंपनी इनसे कितने रुपए मंगा सकती है, 20 रुपीज मंगा सकती है, क्योंकि 100 का शेयर था, 80 मंगा चुकी है, 20 और मंगाने और कंपनी को जरूरत है तो मंगाएगी। ओके, अब यहां पर क्या है, अब मेंबर, एक मेंबर है एफ, एक मेंबर कौन है, F, who hold 200 shares. F जो है उसके पास कितने शेयर है, 200 शेयर्स। उसकी मृत्यु हो गई कब, 28 फरवरी 2015 को। तो यहां पर मैं आपको एक वर्किंग नोट बनाता हूं, समझना। एक है मिस्टर एफ, एफ के पास 200 शेयर्स हैं और एफ की 28 फरवरी को 2015 को हो गई डेथ, एफ मर गया। ओके, पर एफ मरेगा तो फिर उसके जो भी शेयर है वो उसके आ, सन को या डॉटर को या जो भी उनके फैमिली मेंबर्स होंगे उनको ट्रांसफर हो जाएंगे। तो यही लिखा हुआ है, when the amount due to creditors was 15,000, और उस दिन 28 फरवरी के दिन अमाउंट जो ड्यू था वो 15,000 रुपए का था, ठीक है। His share were transfer to his son W, और उसके शेयर जो है वो ट्रांसफर किसको हो गए, डब्ल्यू को हो गए उसी दिन। तो एफ के जो शेयर है वो सीधे के सीधे ट्रांसफर किसको हो गए, डब्ल्यू को। डब्ल्यू कौन है, इसका सन है। एक पॉइंट ये है। दूसरा देखो आगे क्या है, his share were transfer to his son W. M एक और है, M was the transferee of share held by D.
जो एम के पास शेयर है ना, एम जो है वो क्या है, transferee of share held by D. जो डी के पास शेयर पड़े, ये पड़ा डी, डी के पास कितने शेयर पड़े, 900। तो डी को, डी के पास जो भी शेयर पड़े हैं वो किसने दिए डी को, वो एम ने दिए हैं। तो एक एम नाम का बंदा है, एम नाम का बंदा है, उसने किसको शेयर ट्रांसफर किए, डी को किए। ओके, और डी अभी हमारा contributory है, ये देखो यहां पर ऊपर लिखा हुआ भी है, ये रहा डी। डी के पास कितने शेयर है, 900 शेयर जो इसने ट्रांसफर किए। और जो डी ने शेयर ट्रांसफर किए वो डी को कहां से मिले, डी को एम से मिले थे। ओके, अब आगे एम पे 20 पर शेयर कॉल्स इन एडवांस, सभी से 20 रुपए तो मांग रहे हैं, 100 का शेयर है, 80 आ गए हैं, 20 ही अनपेड थे और एम ने तो 20 पे कर दिए पहले से। तो देखो क्या सिचुएशन हो गई कि भाई देखो हमको एम से 20 रुपए लेने थे, लेकिन एम ने किसको ट्रांसफर करिए, डी को। तो कंपनी किससे लेगी 20 रुपीज, डी को, बट डी से नहीं लेगी क्योंकि एम ने क्या किया, 20 रुपीज जो अनपेड कॉल थी उसको पे कर दिया इन एडवांस, पे इन एडवांस। इसका मतलब एम ने फुली पेड एम को शेयर मिल गए थे, यानी कि एम ने पूरा 100 रुपीज पे कर दिया था। तो अब डी से हम नहीं मांग सकते। एफ ने पूरा पे नहीं किया तो उसकी डेथ के बाद डब्ल्यू से हम 20 रुपीज मांगेंगे, बट इससे नहीं मांग सकते क्योंकि इसको जो ट्रांसफर करने वाला बंदा है उसने 20 रुपीज कॉल्स इन एडवांस ही पे कर दी थी और 80 तो करिए थे, तो 100 रुपीज पूरे पे कर दिए थे, तो इससे नहीं मांग सकते। ओके, आगे क्वेश्चन पढ़ो, मजा आएगा। M pay 20 rupees and calls in immediately on the begin, uh, becoming a member. The liquidation of companies commence, main date आ रही है अब। Liquidation कब स्टार्ट हो रहा है, first Feb 2016, when the liquidator made a call on the present and the past contributory to pay the amount. You are asked to quantify the maximum liability of transfer of share when. अब आपको लायबिलिटी वगैरह कैलकुलेट करनी है। मेन डेट ये है, जो liquidation कब हो रहा है, liquidation डेट, liquidation हो रहा है फर्स्ट फेब 2016 को। तो list A contributory कहां तक की लेंगे, list A, list A के contributory आ जाएंगे आपके 1 फरवरी 2015 तक के। तो फर्स्ट फेब 2015 से लगाकर फर्स्ट फेब 2016 तक के बीच में जो भी ट्रांसफर किए हैं शेयर, जिन भी शेयर होल्डर्स ने, वो सब list A contributory आ जाएंगे, उन सबसे 20 रुपीज मांगेंगे। एक केस है डी का, उसको छोड़ करके, क्योंकि उसने, उसने, उसने जिससे लिए थे एम से, उसने 20 रुपीज एडवांस में पे कर दिए, बाकी सबसे मांगेंगे। अगर ये लोग नहीं पे कर पाते हैं किसी वजह से, तो फिर किससे मांगेंगे, list B, जो इससे भी पहले, पंद्रह से भी पहले कंपनी के शेयर होल्डर्स थे, ठीक है। तो आइए मैं आपको एक टेबल बना के उससे अच्छे से समझाता हूं। तो देखो कैसे समझेंगे हम, एक फॉर्मेट बना देंगे, सिंपल सा फॉर्मेट है, कोई ज़्यादा नहीं है, ठीक है। और कैलकुलेटर भी ले लेता हूं मैं यहाँ पर, ज़रूरत पड़ेगी हमको कैलकुलेटर की। ये रहा, सॉरी पहले से रखा नहीं। हाँ, यहाँ आ जाएगा सबसे फर्स्ट आपके डेट का कॉलम, उसके बाद जो लिस्ट contributory है आपके, है ना, जो भी contributory होंगे उनको ले लेंगे, और यहाँ ले लेंगे हम कितना अमाउंट ड्यू होगा और कितने क्रेडिटर्स हैं, ठीक है। तो यहाँ सबसे फर्स्ट आ जाएगा हमारा date list of a contributory या मेंबर, ठीक है। और यहाँ ले लेंगे हम उनके बीच लायबिलिटी जिस रेशियो में बटेगी, और यहाँ ले लेंगे हम नेट क्रेडिटर्स कितने हैं। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले डेट लेता हूं, कौन सी डेट ले सकता हूं मैं, कौन सी डेट ले सकता हूं, कहां से स्टार्ट करूंगा मैं। मैं स्टार्ट करूंगा ए लिस्ट के जो contributory है वो कब से कब है, एक फरवरी 2015 से स्टार्ट है और एक फरवरी 2016 के बीच में है। तो देखो फर्स्ट फरवरी 2015 को कोई है contributory, ये कब का है, देखो ए, मिस्टर ए जो है वो कब का है, एक जनवरी 2015 है, फर्स्ट जनवरी 2015 है। हमको एक फरवरी 2015 से स्टार्ट करना है। तो ये हमारा list A का contributory नहीं है क्योंकि ये तो उससे भी पहले है, ये list B का है, और जरूरत पड़ेगी तो ही इससे मांगेंगे, पहले ए वालों से तो मांग ले। हाँ 15 फरवरी 2015, हाँ ये बी जो है ये बिल्कुल है, तो 15 फरवरी 2015, 15 फेब 2015, ठीक है। अब यहां पर नाम भी दे देते हैं इनको, एक कॉलम और बना देता हूं ताकि इनकी लायबिलिटी कैलकुलेट हो जाए मैक्सिमम, देखना। तो यहां आ जाएंगे हमारा मिस्टर कौन है, बी, बी है ना, यस बी, 15 फरवरी को मिस्टर बी। तो यहां लिख देंगे हम मिस्टर बी, ओके ठीक है, यस। फिर और कौन है, और है फिर आपका एक और जना था, ये 15 फरवरी से सीधा 15 मार्च वाले को लेंगे तो जरूर, लेकिन एक और था, ये देखो ये वाला, ये भी तो आएगा, ये एफ था, उसने 28 फरवरी को, है ना, मार्च से पहले फरवरी आता ना, 28 फरवरी 2015 को इसने अपने शेयर किसको ट्रांसफर कर दिए, अपने सन को, क्योंकि इसकी डेथ हो गई। तो ये भी लाइबल है क्योंकि ये भी वन ईयर के अंदर आ रहा है। तो एफ और डब्ल्यू ये है आपकी 28 फरवरी, एफ और डब्ल्यू, तो यहाँ हम दो ले लेंगे, एफ और डब्ल्यू ये दोनों भी लाइबल होंगे, ठीक है। 28 फरवरी को ये दोनों भी लाइबल होंगे, ओके। आगे 28 फेब, यहाँ डेट लिख देता हूं मैं, 28 फेब 2015 को ये दोनों लाइबल होंगे। और अच्छा, इस दिन लाइबिलिटी कितनी कितनी है वो भी लिखते जाते हैं। देखो 15 फेब को कितनी थी लाइबिलिटी, ये रही बारह हजार पांच सौ, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ओके। और ए ट्वेंटी एट फेब को वो तो दे ही नहीं रखी यहाँ टेबल में, टेबल में नहीं है, नीचे दे रखी थी। जब एफ ने ट्रांसफर किए थे 200 शेयर 28 फरवरी को अपने बेटे को, उस दिन लाइबिलिटी थी पंद्रह हजार रुपए की, तो ये लाइबिलिटी हम यहां लिख देंगे 15,000। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो, फिर आता है 15 मार्च, 15 मार्च, 15 मार्च को सी बिल्कुल आएगा, List A का contributory है, तो 15 मार्च सी और अठारह हजार रुपए लाइबिलिटी, तो लाइबिलिटी है 18,000। कब है? 15 मार्च को। कौन बंदा है? सी, यहां सी लिख दो। अभी ये सब इनको जो है इनके रेशियो के अंदर हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, मैं बताऊंगा आपको। देखो पहले लिख देते हैं भाई कौन कौन लाइबल है। फिर है थर्टी फर्स्ट मार्च डी, हाँ मार्च है तो डी भी List A के अंदर contributory में आ रहा है, है ना, ए लिस्ट की contributory में आ रहा है, बट ये नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि मिस्टर डी को जो शेयर्स मिले थे वो किससे मिले थे? मिस्टर डी को जो शेयर्स मिले थे वो किससे मिले थे? एम से, और एम ने ट्वेंटी रुपीज पहले ही पे कर दिया, तो एम की लाइबिलिटी है नहीं तो डी की भी लाइबिलिटी नहीं होगी। यस, इसलिए हम डी को नहीं लेंगे। अगर इसने ट्वेंटी रुपी एडवांस में पे नहीं किए होते ना तो मैं डी को भी ले लेता। फिर आता हमारा ई, ई कब है? फाइव, फिफ्थ अप्रैल 2015 को, और तीस हजार रुपये उस दिन, तो थर्टी थाउजेंड ये आया पर ई। और कब है? पांच अप्रैल 2015 को, ठीक है। अब देखो यहां पर इनके पास शेयर्स कितने हैं, बी के पास कितने शेयर्स थे, बी के पास देखो फटाफट लिख देते हैं, बी के पास शेयर्स थे 400, सी के पास कितने 700, तो इसके पास है 400, सी के पास 700, ई के पास कितने हैं देखो ये रहा, डी का तो लेंगे नहीं, ई के पास है 1000, तो ई के पास हो गए 1000। और एक एफ और ने जो अपने बेटे डब्ल्यू को ट्रांसफर किए थे वो कितने शेयर थे, वो यहां लिखे हुए हैं, ये देखो 200 शेयर, तो यहां लिख दो इनके पास कितने कितने शेयर्स थे। अब ये जो शेयर्स का रेशियो है इसके अंदर ये लायबिलिटी जो है डेट वाइज में ट्रांसफर, इसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगा। देखो कैसे, तो ये 12,500 जो है ना ये लायबिलिटी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी इस रेशियो में 4 2 7 10, Four two seven ten, twelve thousand five hundred की जो लायबिलिटी है वो इस रेशियो के अंदर क्या हो जाएगी, इनमें डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। देखो पंद्रह फरवरी को तो बारह हजार पाँच सौ डिवाइड बाय टेन और सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, नाइनटीन और ये ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर, तो आ जाएगा टू वन सेवन फोर। यहां पर इसको कितना मिलेगा, four multiply by two, one zero eight seven, इसको लाइबिलिटी। सी की लाइबिलिटी कितनी हो जाएगी, डिवाइड बाय कर दो two multiply by seven, three eight zero four, three eight zero four, और ई की लाइबिलिटी होगी इसके अंदर five four three five four, three five, round figure कर देंगे। तो ये हो गई इस डेट की लाइबिलिटी ओनली। अब एक चीज ध्यान रखना, अब ये फिफ्टीन थाउजेंड जो है ना वो भी डिस्ट्रीब्यूट होंगे, हाँ पंद्रह हजार भी होंगे, लेकिन किसमें पता है किसमें, ये डेट निकल गई पंद्रह फरवरी के बाद में, इसने तो ट्रांसफर कर दिए बी ने, तो बी ये नहीं लेगा, बी का इससे कोई मतलब नहीं है लाइबिलिटी से, क्योंकि बी ने तो पंद्रह फरवरी को ट्रांसफर कर दिए। एफ और डब्ल्यू ने कब करे, अट्ठाईस को करे थे, है ना, तो एफ और डब्ल्यू तो अट्ठाईस तक थे, तो इनको लाइबिलिटी के अंदर, इनकी लाइबिलिटी जो है, जो क्रेडिटर है वो इनको तो भुगतने पड़ेंगे। तो इस तरीके से अब भी केवल पंद्रह फरवरी तक कौन निकल गया है, बी निकल गया है। ओके, तो अब केवल कौन बच गए हमारे पास, बी ने ट्रांसफर कर दिए स्टेट को, तो बी गया, तो अब कौन बच गए, डब्ल्यू सी और ई। ओके, तो ये डब्ल्यू सी ई यानी कि ये हो गया टू सेवन टेन, इस रेशियो में पंद्रह हजार डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। तो फिफ्टीन थाउजेंड डिवाइड बाय हो गया नाइनटीन मल्टीप्लाई बाय हो जाएगा टू, तो आ जाएगा one seven nine, one five seven nine. अब इसमें देखो, सॉरी, इसमें क्या है, एक चीज ध्यान रखना, टोटल लाइबिलिटी बता रहा है ये, टोटल लाइबिलिटी बता रहा है ये। देखो पंद्रह फरवरी को लाइबिलिटी कितनी थी टोटल, बारह हजार पांच सौ। अट्ठाईस फरवरी को, पंद्रह के बाद सीधा अट्ठाईस फरवरी को लाइबिलिटी कितनी हुई, पंद्रह हजार, लेकिन इसमें बारह हजार पांच सौ तो डिस्ट्रीब्यूट पहले हो गई है, तो इन थोड़े से दिनों में कितनी लाइबिलिटी बढ़ी, केवल दो हजार पांच सौ, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इनका डिफरेंस, क्योंकि बारह हजार पांच सौ, पंद्रह में से बारह हजार पांच सौ तो हम पहले बांट चुके हैं, ओके है ना। तो अब और कितनी लाइबिलिटी बढ़ गई बी के शेयर ट्रांसफर करने के बाद, दो हजार पांच सौ। इसको बांटेंगे हम किसमें, रेशियो के अंदर, सिर्फ बी को छोड़ देंगे क्योंकि उसने अपने शेयर ट्रांसफर कर दिए टू सेवन टेन के अंदर। हाँ जी, तो twenty five hundred divide by nineteen multiply by two, तो ये आ जाएगा टू सिक्स थ्री, इसमें तो कुछ आएगा नहीं, ये आएगा टू सिक्स थ्री।
divide by two multiply seven, ये आ जाएगा नाइन टू वन, और ये आ जाएगा यहाँ पर one three five six, six तेरह सौ छप्पन, वन थ्री वन सिक्स है, फाइव सिक्स नहीं, sorry, one three one six. Okay, अब देखो यहां पर अब क्या हुआ, बी तो पंद्रह फरवरी को ही ट्रांसफर करके निकल गया, अब कौन, डब्ल्यू भी ट्रांसफर करके निकल गया अट्ठाईस फरवरी को, तो अब कौन बच गए, सी और ई। और लायबिलिटी कितनी इंक्रीज हो गई, पंद्रह से कितनी हो गई अठारह, तो लायबिलिटी कितनी इंक्रीज हो गई तीन हजार। लेकिन बच कौन गए इस डेट को, हमारे पास केवल सी और ई है, यानी कि अब केवल ये दोनों इस लायबिलिटी को बोन करेंगे सेवन इस टू टेन के अंदर। तो three thousand divide by seventeen multiply by seven, तो ये हो गया one two three five, one two three five, और ये कितना करेगा, divide by seven multiply by ten, ये हो जाएगा वन सेवन सिक्स फाइव। ये राउंड फिगर कर दिया मैंने, पॉइंटों में आ रहा था लेकिन मैंने इसको क्या कर दिया, राउंड ऑफ कर दिया है पंद्रह मार्च तक। अब एक चीज यहां देखनी होगी, ये एफ और डब्ल्यू, ये एफ ने ट्रांसफर कर दिए थे अट्ठाईस फरवरी को, सुनना आप अच्छे से, नहीं तो ये रॉन्ग हो जाएगा। देखो बिल्कुल ये देखना, यहां पर थ्री थाउजेंड तो सही है, लेकिन एक चीज देखो थ्री थाउजेंड तो सही है, लेकिन एक लॉजिक तो लगाया नहीं, वो क्या है वो बताता हूं मैं आपको। बी ने ट्रांसफर कर दिए, पर एफ ने ट्रांसफर किए डब्ल्यू को, वो ऑटोमेटिक ट्रांसफर हो गए क्योंकि उसका बेटा था, लेकिन डब्ल्यू अभी शेयर होल्डर है, list A contributory है, बट डब्ल्यू ने तो अभी आगे ट्रांसफर किए ही नहीं है, डब्ल्यू ने तो बेचे ही नहीं है, तो डब्ल्यू तो लाइबल होगा, यहां पर भी होगा, तो डब्ल्यू होगा, सी भी होगा और ई भी होगा, तो तीनों होंगे डब्ल्यू सी और ई। तो यहां पर भी वापस वही टू सेवन टेन के अंदर ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा थ्री थाउजेंड। हाँ, three thousand divide by nineteen multiply by two, तो यह आ जाएगा थ्री वन सिक्स। समझ में आया? डब्ल्यू ने तो अभी आगे शेयर ट्रांसफर किए ही नहीं है, डब्ल्यू के पास तो अभी तक पड़े हैं। ओके, और ये हो जाएगा वन वन जीरो फाइव और ये हो जाएंगे आपके वन फाइव सेवन नाइन, ये थ्री थाउजेंड डिवाइड हो गए। अब देखो अब क्या हुआ, यहां पर बी चला गया पहले ही, डब्ल्यू अभी तक गया नहीं है, लेकिन सी तो चला गया, क्योंकि सी ने कब ट्रांसफर किए, पंद्रह मार्च को, तो ये गया, ये भी गया। अब दो जने बच गए, कौन कौन, डब्ल्यू तो है ही और ई बच गया, क्योंकि ई आगे ट्रांसफर कर रहा है पांच अप्रैल को, तो पांच अप्रैल तक ई भी है और डब्ल्यू भी है। तो उस दिन लाइबिलिटी बढ़ करके कितनी हो गई, अट्ठारह से तीस हो गई, यानी कि बारह हजार की लाइबिलिटी बढ़ गई। लेकिन हमारे पास केवल दो जने बचे हुए, एक डब्ल्यू बचा हुआ है, उसको अपने बाप से शेयर मिले थे, और एक ई बचा हुआ है, क्योंकि ई ने पांच अप्रैल तक ट्रांसफर किए, तो पांच अप्रैल तक की लाइबिलिटी इसको बियर करनी पड़ेगी। तो इनका रेशियो है दोनों का, किसका, एक डब्ल्यू का और एक ई का, वो है टू इज टू टेन। तो ट्वेल्व थाउजेंड में ट्वेल्व का डिवाइड करेंगे आ गया टू थाउजेंड, टू थाउजेंड इसके और टेन थाउजेंड इसके। अब यहां चीज देखना आप, अब आपके दिमाग में एक चीज आ रही होगी, सर आपने बोला कि लायबिलिटी तो इनकी केवल ट्वेंटी रुपीज पर शेयर तक होगी। हाँ बिल्कुल, लेकिन एक बार देखिए तो सही है कितनी इसकी लायबिलिटी आ रही है टू वन सेवन फोर टोटल किसकी, बी की। एफ और डब्ल्यू यानी कि डब्ल्यू की लायबिलिटी कितनी आ रही है one zero eight seven plus two six three plus three one six plus two thousand, इसकी लायबिलिटी आ रही है थ्री ट्रिपल सिक्स। सी की जो लायबिलिटी है वो आ रही है three eight zero four plus nine two one plus one one zero five, तो इसकी लायबिलिटी आ रही है यहां पर फाइव एट थ्री जीरो। इसकी लायबिलिटी यानी कि ई की five four three five plus one three one six plus one five seven nine plus ten thousand, इसकी लायबिलिटी आ रही है वन एट थ्री थ्री जीरो। अब ये इनकी लायबिलिटी आ रही है, ठीक है। तो अब बट क्या list b contributory से कुछ पैसा मांगना पड़ेगा या नहीं? तो देखिए थोड़ा सा मैं इसको छोटा करता हूं और आप समझना अब क्या ये इतनी लायबिलिटी भर पाएंगे या नहीं। तो देखिए इससे कितने रुपए मांगने थे बी से, 400 शेयर पर 20 रुपीज कितने होते हैं, 400 मल्टीप्लाई बाय 20, 8000 रुपीज इससे कंपनी मांगती है, लेकिन इनकी लायबिलिटी कितनी हो रही है केवल 2174, तो ये 2174 आराम से पे कर देगा। 8000 से ज्यादा होते तो फिर ये पे नहीं कर पाता, फिर भी लिस्ट contributory पे हम जाते। ऐसे कैसे इसका देखो 200 शेयर है डब्ल्यू के पास में और इसने अभी तक ट्रांसफर भी नहीं किए हैं, तो 200 इंटू ट्वेंटी करोगे तो ये आ गया 4000। तो इसकी लायबिलिटी, मैक्सिमम लायबिलिटी कितनी हो सकती है 4000, लेकिन इसको कितने बियर करने पड़ रहे हैं 3666, तो ये भी कर देगा। नेक्स्ट सी 700 मल्टीप्लाई बाय 20, 700 शेयर है, 20 से मल्टीप्लाई करो 14,000 होते हैं, लेकिन इसको तो 5830 रुपये पे करने हैं, बिल्कुल करेगा ये। यहां पर 1000 मल्टीप्लाई बाय 20, जो ई है उसकी मैक्सिमम लायबिलिटी कितनी बियर कर सकता है वो, वो 20,000 मैक्सिमम कर सकता है, क्योंकि 20 रुपए इसको देने बाकी थे, लेकिन 18,330 ही देने हैं, बिल्कुल दे देगा। तो यहां पर ये सब लोग अपनी लायबिलिटी पे करेंगे इतनी इतनी, क्योंकि इनकी मैक्सिमम लायबिलिटी इतनी है तो ये आराम से इतनी इतनी पे कर देंगे। और अगर इससे ज़्यादा होती, जो मैक्सिमम है इससे ज़्यादा होती तो फिर ये नहीं पे करते, फिर लिस्ट, आ, फिर जो है list b पे भी नहीं जाते, है ना। क्यों नहीं जाते? क्योंकि ट्वेंटी रुपीज़ ही मैक्सिमम होता है। इनमें से अगर कोई इंसॉल्वेंट हो जाए या कोई और वजह से list a contributory अगर पे नहीं कर पाते तो फिर list b पे जाते हैं। ओके, तो I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा ये। इसको नोट डाउन कर लेना, मैं एक बार के लिए स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो वो भी ले सकते हो, इसका ले लेना स्क्रीनशॉट एक, और एक ये वर्किंग नोट का ले लेना।
ठीक है, और एक इस क्वेश्चन का भी ले लो और इसको करके देखना, एग्जाम में हो सकता है आपके न्यूमेरिकल इस तरीके का क्वेश्चन देखने को मिल जाए, list A और list b contributory का जो क्वेश्चन होता है। ओके, सो हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आ, कुछ पूछना हो तो कमेंट कर सकते हैं और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Good bye, thank you.